इस दुनिया का चाहे कोई भी माता पिता हो, अपने बच्चों का एक बेहतर भविष्य बनाने के लिए दिन रात मेहनत करता है। पर वहीं पे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक कदम उठा लेते हैं, जिसकी वजह से उनके माता पिता समाज में किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रह जाते हैं। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है। एक लड़की जो अपने माता पिता के खिलाफ जाकर शादी तो कर लेती है, लेकिन शादी के बाद समय के पहिया में एक ऐसा मोड़ आ जाता है जहां पे लड़की हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चली जाती है। लेकिन असलियत जब लोगों को मालूम चलता है तो इसे सुनने के बाद हर व्यक्ति सोचने पे मजबूर हो जाता है कि आखिरकार इसमें गलती थी किसकी। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूं, दरअसल ये घटना है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का एक जिला पड़ता है आगरा और इसी आगरा जिला का एक थाना पड़ता है छता। छता थाने के अंतर्गत एक इलाका आता है कचहरी घाट और इसी कचहरी घाट इलाके का रहने वाला राम अवतार। राम अवतार की पत्नी का नाम माया। राम अवतार के टोटल तीन बेटियां हैं, जिसमें बड़ी बेटी की शादी कर चुका है, दूसरी बेटी की शादी के लिए लड़के की तलाश कर रहा है और तीसरी बेटी शिल्पी। शिल्पी जिसकी उम्र है लगभग 16 साल, जो हाई स्कूल की पढ़ाई कर रही है। शिल्पी जो देखने में जितनी ही खूबसूरत उतना ही ज़्यादा चंचल। शिल्पी के ही इलाके का रहने वाला इरफान। इरफान जिसकी उम्र है लगभग 21 साल, जो एक जूता फैक्ट्री में काम करता है। इरफान के पिता का नाम मोहम्मद सबीर। सबीर के टोटल तीन बेटे हैं, जिसमें इरफान सबसे बड़ा है। शिल्पी जब भी अपने स्कूल के लिए घर से निकलती है तो अक्सर इरफान के गली से ही होकर जाती है। एक दिन इरफान जब पहली बार शिल्पी को देखता है तो उसकी खूबसूरती देख उसका दीवाना हो जाता है। उसके बाद से शिल्पी जब भी अपने स्कूल के लिए घर से निकलती है, इरफान आकर अपने गली में खड़ा हो जाता है और शिल्पी को तब तक निहारता है जब तक शिल्पी उसके आंखों से ओझल नहीं हो जाती है। हालांकि शिल्पी को भी समझने में देर नहीं लगता है कि इरफान उसका पीछा कर रहा है। कहीं ना कहीं शिल्पी को भी इरफान पसंद आ जाता है। उसके बाद से शिल्पी और इरफान के बीच में पहले दोस्ती होती है और फिर दोनों के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। जब दोनों के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू होता है तब शिल्पी को मालूम चलता है कि इरफान एक मुस्लिम लड़का है। लेकिन इरफान के बारे में सच्चाई जानने के बावजूद भी शिल्पी इरफान से बेइंतहा मोहब्बत करती है। शिल्पी को लगता है कि इस दुनिया समाज में बहुत से ऐसे लोग हैं जो दूसरे जाति समुदाय में शादी करने के बावजूद भी खुशहाल तरीके से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। लेकिन दोनों के प्यार का परवान जब चढ़ता है, आखिरकार इस बात की जानकारी शिल्पी के आस पड़ोस के लोगों को मालूम चल जाता है। एक दिन एक पड़ोसी शिल्पी के पिता राम अवतार से कहता है कि तुम्हारी बेटी का एक मुस्लिम लड़के के साथ में प्रेम प्रसंग चल रहा है, उसे संभालो नहीं तो काफ़ी बुरा हो सकता है।
पड़ोसी जैसे इस तरह की बातें राम अवतार से कहता है, इसे सुनकर राम अवतार के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। जब वो घर पे जाता है तो इस बारे में अपनी बेटी शिल्पी से पूछताछ करता है। शिल्पी भी अपने पिता से सारी सच्चाई बता देती है। कहती है कि मैं इरफान से बेइंतहा मोहब्बत करती हूँ और मैं उसी से शादी करना चाहती हूँ। शिल्पी जैसी इस तरह की बातें अपने माता पिता से कहती है, उसके पिता इस बात पे काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं और तुरंत ही शिल्पी का घर से बाहर निकलना बंद कर देते हैं। साथ ही साथ उसका पढ़ाई भी छुड़वा देते हैं। शिल्पी जब अपने घर में रहने लगती है, इरफान से जब नहीं मिल पाती है, एकदम से बेचैन उठती है। शिल्पी को लगता है कि उसके माता पिता ही इस दुनिया का सबसे बड़ा दुश्मन है। शिल्पी को अपना घर ही जेल के जैसा लगने लगता है। शिल्पी चाह कर भी इरफान से मुलाकात नहीं कर पाती है, लेकिन आखिरकार मौका निकालते निकालते एक दिन शिल्पी को मौका मिलता है और फिर इरफान के साथ फरार हो जाती है। इरफान के साथ जैसे ही फरार होती है, आस पड़ोस के लोगों को जब मालूम चलता है तो आस पड़ोस के लोग राम अवतार पर दबाव देने लगते हैं कि तुम्हारी लड़की एक मुस्लिम लड़के के साथ फरार हुई है, तुम तुरंत थाने में जाओ और उस लड़के के नाम पर मुकदमा दर्ज कराओ। राम अवतार थाने में जाता है और इरफान के ऊपर अपनी बेटी को भगा ले जाने का मुकदमा दर्ज करा देता है। पुलिस जब मुकदमा दर्ज करती है, इरफान और शिल्पी को ढूंढने लगती है। आखिरकार एक सप्ताह के अंदर ही इरफान और शिल्पी को पुलिस ढूंढ निकालती है और फिर दोनों को कोर्ट में पेश करती है। उस वक्त शिल्पी नाबालिग होती है, इसीलिए अदालत शिल्पी को उसके माता पिता के हवाले कर देती है और इरफान को जेल भेज दिया जाता है। इरफान जब जेल चला जाता है, इस बात पर शिल्पी काफ़ी नाराज़ हो जाती है, अपने माता पिता से बगावत कर लेती है। शिल्पी को लगता है कि उसके माता पिता की वजह से ही इरफान जेल के अंदर है। जैसे तैसे समय गुजरना शुरू होता है, आखिरकार तीन महीनों बाद इरफान जेल से बाहर आता है। इरफान जब जेल से बाहर आता है, उसके बाद से फिर से इरफान और शिल्पी का मिलना जुलना शुरू हो जाता है। जैसे तैसे थोड़ा सा समय गुजरता है, शिल्पी इरफान से कहती है कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती हूँ, मुझे यहाँ से कहीं दूर लेकर के चलो। शिल्पी जब इस तरह की बातें इरफान से कहती है तो इरफान भी शिल्पी की बातों में आ जाता है और फिर 28 अगस्त 2010 को इरफान शिल्पी को दोबारा घर से लेकर भाग जाता है। लेकिन इस बार जब इरफान शिल्पी को लेकर घर से फरार होता है तो सीधे इलाहाबाद लेकर चला जाता है और दोनों इलाहाबाद कोर्ट में जाते हैं और वहाँ पे कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं। लेकिन उस वक्त भी शिल्पी नाबालिग होती है, जिसकी वजह से दोनों का कोर्ट मैरिज नहीं हो पाता है। उसके बाद से इरफान शिल्पी से मुस्लिम रीति रिवाज के तहत निकाह कर लेता है। लेकिन इरफान जब शिल्पी को दोबारा उसके घर से लेकर भाग जाता है तो इस बार आस पड़ोस के लोग राम अवतार के ऊपर दबाव नहीं देते हैं, बल्कि राम अवतार खुद ही थाने में जाता है और फिर से इरफान के ऊपर मुकदमा दर्ज कर देता है। पुलिस फिर से इरफान और शिल्पी को तलाश करना शुरू कर देती है, लेकिन पुलिस को इस बार शिल्पी और इरफान को तलाश करने में एक महीने का समय लग जाता है। आखिरकार एक महीने बाद पुलिस फिर से शिल्पी और इरफान को कस्टडी में लेकर थाने पहुंचती है और फिर दोनों को कोर्ट में पेश करती है।
उस वक्त भी शिल्पी नाबालिग होती है, अदालत उसे उसके माता पिता के हवाले करती है, लेकिन शिल्पी अपने जिद पर उतर जाती है और कहती है कि मैं अपने माता पिता के साथ नहीं जाऊंगी। इसीलिए अदालत शिल्पी को नारी निकेतन भेज देती है और फिर इरफान को जेल भेज देती है। नारी निकेतन जब शिल्पी जाती है तो अपने माता पिता से हमेशा के लिए नाता रिश्ता तोड़ लेती है। शिल्पी अपने माता पिता से इस कदर से नाराज़ हो जाती है कि शिल्पी को लगता है कि उसके माता पिता उसकी ज़िंदगी को बर्बाद कर चुके हैं, क्योंकि उसके माता पिता की वजह से ही अब उसका पति जेल के सलाखों के अंदर है। जैसे ही डेढ़ साल का समय गुजरता है, शिल्पी जब बालिग हो जाती है, नारी निकेतन से बाहर होती है, तब तक इरफान भी जेल से बाहर आ चुका था। शिल्पी जब नारी निकेतन से बाहर होती है तो उसे रिसीव करने के लिए इरफान वहां पहुंचता है, लेकिन साथ ही साथ शिल्पी के माता पिता भी वहां पहुंचते हैं। शिल्पी के माता पिता उसे अपने साथ लाना चाहते हैं, लेकिन शिल्पी अपने माता पिता से साफ साफ कह देती है कि इरफान मेरा शौहर है, मैंने उसे शादी कर लिया है, मेरा आप लोग के साथ में कोई रिश्ता नहीं है, मैं अपने शौहर के साथ जाना चाहती हूँ। शिल्पी अपने शौहर के साथ ससुराल चली जाती है, लेकिन शिल्पी जब अपने शौहर के साथ ससुराल चली जाती है, इस बात पे राम अवतार इस कदर से गुस्से में आ जाता है कि अब राम अवतार खुद ही अपनी बेटी से हमेशा के लिए रिश्ता खत्म कर देता है। लेकिन शिल्पी जब अपने पति के साथ ससुराल चली जाती है, जब कुछ साल का समय गुजर जाता है, उसके बाद से शिल्पी और इरफान के प्यार का बुखार उतर जाता है, क्योंकि जब दोनों एक साथ में अपना जीवन व्यतीत करना शुरू करते हैं, इरफान का माली हालत काफ़ी ख़राब हो जाता है, क्योंकि कोर्ट कचहरी के चक्कर में इरफान का सारा पैसा खर्च हो चुका था। इधर शिल्पी का आए दिन हर रोज़ नए नए डिमांड होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से इरफान भी काफ़ी परेशान हो जाता है और शिल्पी का डिमांड पूरा नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से अब आए दिन हर रोज़ शिल्पी और इरफान के बीच में हर छोटी मोटी बातों को लेकर झगड़े तकरार शुरू हो जाता है। बात इस कदर से आगे बढ़ जाती है कि आखिरकार एक दिन इरफान शिल्पी के ऊपर हाथ भी उठा देता है। लेकिन इरफान जैसे ही शिल्पी के ऊपर हाथ उठाता है, तब शिल्पी को एहसास होता है कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दिया इरफान से शादी करके। उसने अपने माता पिता से रिश्ता भी तोड़ लिया था और अब उसके पति के साथ गुजारा भी नहीं हो रहा था। शिल्पी के सामने अब कोई रास्ता नहीं बचता है। आखिरकार अपने सारी ख्वाहिशों को मारकर किसी भी तरीके से इरफान के साथ में अपना जीवन व्यतीत करना शुरू करती है। लेकिन इरफान का दिन पर दिन माली हालत ख़राब होते ही चला जाता है। इस कदर से शिल्पी परेशान हो जाती है कि आखिरकार मजबूर होकर एक दिन अपनी माँ से मिलने के लिए घर पे जाती है। शिल्पी जब अपने घर पे जाती है, जब उसकी माँ अपनी नज़रों के सामने देखती है, उसकी माँ शिल्पी को तुरंत ही गले लगा लेती है। लेकिन शिल्पी अपनी माँ से रोते हुए कहती है कि माँ मुझे माफ़ कर दो, मैंने अनजाने में बहुत बड़ी गलती कर दिया है। मैंने इरफान से शादी तो कर लिया है, लेकिन उसका माली हालत बहुत ख़राब है।
आप उसकी मदद कीजिए। शिल्पी जब इस तरह की बातें अपनी माँ से कहती है तो उसकी माँ भी शिल्पी की तमाम गलतियों को माफ़ कर देती है और उसे अपने सीने से लगा लेती है और फिर शिल्पी की मदद कराने के लिए अपने पति राम अवतार से बातचीत करती है। लेकिन जैसे ही अपने पति राम अवतार से कहती है कि शिल्पी घर आई है और वो अपने पति के लिए मदद मांग रही है, इस बात पे राम अवतार काफ़ी गुस्से में आ जाता है। राम अवतार कहता है कि जिसे मैंने कभी अपना दामाद ही नहीं माना, मैं उसकी भला मदद क्यों करूँ। राम अवतार सीधे सीधे अपना हाथ खड़ा कर देता है और कहता है कि मेरी बेटी से कोई मेरा रिश्ता नहीं है। आखिरकार शिल्पी वहाँ से रोते बिलखते अपने घर चली आती है। तभी 12 दिसंबर 2016 को राम अवतार को एक खबर दी जाती है कि दरअसल शिल्पी की उसके घर में उसकी हत्या कर दी गई है। राम अवतार को जैसे ही खबर मिलती है, राम अवतार अपनी पत्नी के साथ लेकर अपने बेटी के घर पे जाता है तो देखता है कि उसकी बेटी की डेड बॉडी उसी के कमरे में बेड पे पड़ा हुआ है। दरअसल उसके गले पे एक साफ निशान दिखाई दे रहा था, जिसे देखकर साफ लग रहा था कि उसकी गला दबा करके हत्या की गई है। तुरंत ही इस बात की सूचना पुलिस को भी दी जाती है। पुलिस भी घटनास्थल पर पहुंचती है। पुलिस जब घटनास्थल पर पहुंचती है तो सबसे पहले शिल्पी की डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और फिर उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। और फिर इस केस की छानबीन करने के लिए सबसे पहले शिल्पी के पिता राम अवतार से पूछताछ करती है। तो राम अवतार पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मेरी बच्ची की हत्या उसके ससुराल वालों ने ही किया है, क्योंकि सब के सब घर छोड़ करके फरार हो चुके हैं। पुलिस राम अवतार के ही तहरीर पे नामजद मुकदमा दर्ज करती है। राम अवतार शिल्पी के पति इरफान, उसके ससुर शब्बीर और शिल्पी के दोनों देवर जमीर और फुरकान के नाम पे नामजद मुकदमा दर्ज करवाता है। पुलिस जब मुकदमा दर्ज करती है उसके बाद से इरफान के पूरे परिवार को जहां तहां तलाश करना शुरू कर देती है। पुलिस अपनी तमाम कोशिश कर लेती है, लेकिन इरफान के पूरे परिवार का कहीं कुछ पता नहीं चलता है और आखिरकार देखते देखते लगभग एक सप्ताह का समय गुजर जाता है। आखिरकार एक सप्ताह बाद पुलिस सबसे पहले इरफान के पिता शब्बीर को अपने कस्टडी में लेकर थाने पहुंचती है। पुलिस जब शब्बीर को अपने कस्टडी में लेकर थाने पहुंचती है तो शब्बीर से सबसे पहले शिल्पी की हत्या के बारे में पूछताछ करती है। तो शब्बीर साफ साफ कहता है कि साहब, मैंने शिल्पी की हत्या नहीं किया है, बल्कि मुझे ये भी नहीं मालूम है कि शिल्पी की हत्या किया किसने है। पुलिस अपनी तमाम कोशिश कर लेती है, लेकिन शब्बीर अपना जुर्म इकबाल नहीं करता है। चूँकि शब्बीर के ऊपर नामजद मुकदमा दर्ज था, इसीलिए पुलिस शब्बीर को जेल भेज देती है। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा और वक्त गुजरता है, एक महीने के बाद पुलिस इरफान के दोनों भाइयों को भी अपने कस्टडी में लेकर आती है। जब दोनों भाइयों को कस्टडी में लेकर आती है, उन दोनों से भी शिल्पी के हत्या के बारे में पूछताछ करती है। लेकिन इरफान के दोनों भाई भी पुलिस वालों से यही कहते हैं कि साहब, हमें नहीं मालूम कि भाभी की हत्या किसने किया है, दरअसल उस वक्त तो हम घर पे थे ही नहीं।
पुलिस इन दोनों के ऊपर भी काफ़ी सख्ती दिखाती है, लेकिन इसके बावजूद भी इरफान के दोनों भाई अपना जुर्म नहीं कबूल करते हैं। आखिरकार पुलिस इन दोनों को भी जेल भेज देती है। इसके बाद से पुलिस अब इरफान की तलाश करना शुरू कर देती है। पुलिस अपनी तमाम कोशिश कर लेती है, लेकिन इरफान का कहीं कुछ पता नहीं चलता है। और आखिरकार साल 2017 के जून महीने में इरफान खुद ही अदालत में आत्मसमर्पण कर देता है। पुलिस जब इरफान को अपने कस्टडी में लेती है, उससे भी शिल्पी के हत्या के बारे में पूछताछ करती है। तब जाकर के इरफान पुलिस वालों से कहता है कि साहब, शिल्पी की हत्या हमारे परिवार में किसी ने नहीं किया है, बल्कि शिल्पी ने आत्महत्या किया है। लेकिन जैसे ही हमने देखा कि शिल्पी इस दुनिया को छोड़ के जा चुकी है, हमारा पूरा परिवार काफ़ी डर गया था। डर के मारे हम सब के सब घर छोड़ करके फरार हो गए। पुलिस इरफान को भी कस्टडी में लेकर उसे जेल भेज देती है। फिलहाल ये सारे आरोपी जेल के अंदर है, लेकिन शिल्पी के पिता राम अवतार का कहना है कि मेरी बेटी ने आत्महत्या नहीं किया है, बल्कि उसकी हत्या की गई है। ये केस राम अवतार ही लड़ रहा है और राम अवतार का कहना है कि जब तक मेरी बेटी को इंसाफ नहीं मिल जाता है, तब तक मैं किसी भी आरोपी को बख्शने वाला नहीं। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।